हेलो दोस्तों, मैं संजय प्रताप सिंह। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लोकसभा चुनाव के लिए डेट घोषित कर दी गई है। मैं आप लोगों के लिए ये टॉपिक इसलिए लेके आया हूँ क्योंकि आप सभी जानते हैं एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि कितने चरणों में चुनाव हुआ या कितने मतलब कब इसका रिजल्ट निकला। इस टाइप के क्वेश्चन काफ़ी बन जाते हैं कि कब पहली चरण का चुनाव कब हुआ, द्वितीय चरण का चुनाव कब हुआ, किस डेट को हुआ और मतलब कितने चरणों में चुनाव हुआ और कब परिणाम आया, ये सारे क्वेश्चन आपके बन जाते हैं। जो कि जैसे कि चुनाव हो जाएगा उसके बाद तो ये हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन एक ना एक जरूर आएगा क्वेश्चन आपके एग्जाम में। और पहले भी पूछा जा सकता है कि कितने चरणों में चुनाव होना अब की बार संभावित किया गया है, कितने चरणों में चुनाव होंगे, ये क्वेश्चन ऐसा बन जाता है। तो आप लोग जरूर देखिए वीडियो, इसमें मैं आपको शॉर्ट वीडियो में छोटी सी में सब कुछ दिखा दूंगा, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। लेकिन दोस्तों एक चीज़ मैं और बता दूं, जैसे कि मैं Unacademy पढ़ाता हूं, अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं कंपटीशन एग्जाम की तो आप लोग मुझे यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। काफ़ी टॉपिक मैंने यहाँ पे अपलोड किए हैं। चलो चुनाव दिखाते हैं, जैसे कि क्या बताया गया है। जैसे यहाँ पे दिखाया गया कि पहले चरण का जो चुनाव होगा दोस्तों ये होगा आपका ग्यारह अप्रैल को। कब होगा पहला चरण का चुनाव? ग्यारह अप्रैल को होगा। और दूसरे चरण का चुनाव होगा अठारह अप्रैल को। और तीसरे चरण का आपका होगा चुनाव तेईस अप्रैल को होगा। और चौथा चरण जो आपका है तो वो होगा उनतीस अप्रैल को। कब होगा? उनतीस अप्रैल को। और पांचवा चरण का जो चुनाव होगा वो होगा छः मई को। और जो छठवें चरण का चुनाव होगा वो होगा आपका बारह मई को दोस्तों। और जो आपका सातवां चरण होगा वो उन्नीस मई को होगा। कब होगा? उन्नीस मई को। और रिजल्ट कब आएगा इसका? तो दोस्तों ये रिजल्ट आ जाएगा मई, तेईस मई को। कब आ जाएगा? तेईस मई को इसका रिजल्ट आ जाएगा। और कितनी सीटों के लिए चुनाव होगा? तो पाँच सौ तैंतालीस सीटों के लिए चुनाव किया जाएगा। तो ये मैंने आपको थोड़ा शॉर्ट में ब्रीफ में बता दिया है कि कब चुनाव होंगे दो हज़ार उन्नीस के पहले चरण के। ये देखो, अगर आपका एग्जाम हो चाहे वैसे भी आपको नॉलेज होनी चाहिए, पता होना चाहिए कब कब एग्जाम, कब कब ये मतलब जो आपका चुनाव हो रहा है कब कब होगा, किन किन चरण में कब कैसे होगा दोस्तों। तो ये पहला चरण, द्वितीय चरण, ये सब आपने देख ही लिए होंगे। इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं आप लोग अगर लेना चाहें, बाद में अगर आपको देखना हो। और दोस्तों अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो उससे Instagram पर भी जुड़ सकते हैं, Mitexa जीरो सेवन के नाम से मुझे सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पे कोई भी आपको इंक्वायरी हो तो पूछ सकते हैं और जुड़े रहेंगे, अपडेट मिलती रही आपको। और दोस्तों मुझे Unacademy में भी फॉलो कर लीजिए, यहाँ पे मैंने कई सारे टॉपिक अपलोड किए हैं आपके एग्जाम के लिए, जैसे कि RRB NTPC के लिए आपका हो गया और आपका एनटीपीसी हो गया और जेई का हो गया। तो वहाँ पे मैंने कई सारे टॉपिक अपलोड किए जो आप जाएंगे तो बहुत फायदा होगा। तो दोस्तों ये छोटा सा वीडियो था, इसी के लिए लेके आया था। थोड़ी सी जो आपको जानकारी चाहिए थी चरण और रिजल्ट, रिजल्ट का मेन कब है, कब आएगा? तेईस मई को आपका रिजल्ट आ जाएगा। और ये चुनाव कब कब होंगे ये आप देख लीजिए, ये भी जानना जरूरी था दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।